हिंदी सिनिमा की मशूर एक्ट्रेस नूतन अपनी एक्टिंग से फिल्मों को हिट कराने की काबिलियत रखती थी एक्ट्रेस देवानंद से लेकर धरमेंद्र, दिलीप कुमार, संजीव कुमार और अमिता बच्चन तक बड़े-बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम किया नूतन की शांदार एक्टिंग के लिए छे बार फिल्म फिल्म फियर अवार्ड से नवाजा गया इसके साथ ही उन्हें पद्मश्री समान भी मिल चुका है प्रफेशनल लाइफ के अलावा नूतन परसनल लाइफ की वजह से भी सुर्खियों में रहती थी नूतन का परिवार पूरी तरह से फिल्मी था उनके पिता कुमार सें सामर्थ डायरेक्टर थे वहीं उनकी माशोबन सामर्त फिल्म एक ट्रेस थी इसके अलावा उनकी वेहन तानूजा भी सफल एक ट्रेस है नूतन और संजीव कुमार का किसा काफी फेमस है बतादें कि एक Unitres फिल्मों में सखल पारी खने के बाद उन्होंने नेवी आफिसर रजनीश बहल से शादी कर ली शादी के बाद उन्होंने ऐलान किया कि वो अब फिल्मों में काम नहीं करेंगी असखबर के बाद सभी भौकचाक के रहे गए थे लेकिन बेटे मोहनीश बहल के होने के बाद वापस से उन्हें काफी शांदार रोल मिलने लगे जिसे नूतन मना नहीं कर पाई और वापस फिल्मों की तरफ रूख कर लिया साथ के दशक में उनकी और संजीव कुमार की जोड़ी लोगों को खुब पसंदाती थी उन दोनों की कैमेस्ट्री को देखते हुए दोनों के बीच अफेयर की खबरे आने लगी एक दिन सेट पर पड़े यूज पेपर को देखा तो नूतन गुस से में लाल हो गई घर जाने के बाद उनके पती रजनीश बहल इसे लेकर सवाल करने लगे दोनों के बीच अफेयर की खबर को लेकर आए देन जगड़े होने लगे इसे देख नूतन काफी परेशान रहने लगी एक दिन जब वो सेट पर पहुँची तो उन्होंने देखा कि संजीव कुमार प्रेस वालों से बात कर रहे थे ऐसा देख नूतन को लगा कि ये सारी अपवाहे उन्होंने ही फिलाई है फिर क्या था नूतन ने आफ देखा ना ताव और संजीव कुमार को थपड जड़ दिया इस थपड के बाद संजीव कुमार पूरी तरह से सन रह गए और वहां मौजूद लोगों को समझ नहीं आया कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया बता दें कि इस बात का जिक्र 1977 में एक मैगाजीन में भी किया गया है नूतन बेहत कम उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया था जी हाँ, 52 साल की उम्र में कैंसर की वज़े से दम तोड़ दिया था